हेलो नमस्कार student, welcome to innovation study channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन सेक्शन डी लेके आए हैं, खंड द लेके आए हैं पहले Model Paper का, और आज ये हमारा पहला Model Paper कंप्लीट होने को जा रहा है। तो इसकी पहले तीन क्लासें और लग चुकी है, सेक्शन ए बी सी। प्रत्येक क्लास में एक सेक्शन को कंप्लीट करते हैं, आ, पूरा Model Paper कंप्लीट नहीं कर पाते क्योंकि ये थोड़ा बड़ा हो जाता है। लगभग इसको समझाने में मुझे 40-45 मिनट एक सेक्शन में लगती है, तो बहुत बड़ी क्लास हो जाती है, तो वो आपको देखने में भी परेशानी होती है प्यारे विद्यार्थियों। और वैसे क्लासें हमारी एक प्लेलिस्ट हमने बना दी है, सारी की सारी क्लासें प्लेलिस्ट में मिलेगी। और पिछले जो पीछे तीन क्लासें लग चुकी है उनका लिंक मैंने इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, और प्लेलिस्ट का भी लिंक डाल देंगे तो आप आपको इजी हो जाएगा देखने के लिए। और अगर आप डेस्क वर्क की पीडीएफ चाहते हैं फ्री में लेना, फ्री में डाउनलोड करना, तो आप Telegram channel पे चले जाएं, इनोवेशन स्टडी के नाम से है वो। इस Telegram channel का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप चले जाओगे और वहां से ज्वाइन करके डाली गई है सारी की सारी पीडीएफ बना के सुंदर तरीके से डाली गई है, फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी नहीं है, जाके आप डाउनलोड कर लें, ठीक है। चार्ज कुछ नहीं है इसका, बिल्कुल फ्री है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें, ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंचता रहे। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि ये आपके लिए मेहनत हो रही है। जब तक एग्जाम नहीं होगा तब तक छोड़ेंगे नहीं। हमारा जो टारगेट है वो कंप्लीट करेंगे। आपने अच्छे से सिलेबस भी कवर कर लिया होगा और अब आपको रिवीजन करने का एक सुनहरा मौका है, अपने आप को प्रैक्टिस करने का एक सुनहरा मौका है, क्योंकि ये डेस्क वर्क है वो एकदम बोर्ड पेपर पैटर्न पे ही आधारित है, ब्लूप्रिंट पर आधारित है और बड़े शानदार प्रश्न है। चलिएगा शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आज की क्लास का इस प्रकार से है। आ, ये चार चार नंबर के क्वेश्चन है। निम्नलिखित आंकड़े 225 बिजली उपकरणों के प्रेक्षित जीवन काल यानी घंटों की सूचना देते हैं। यहाँ पे जीवन काल घंटों में दे रखा है, यहाँ पे बारंबारता एफ आई का मान है ये। तो उपकरणों का बहुलक ज्ञात कीजिए, बहुलक जीवन काल हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अपन क्या है, जो टेबल दी गई है उसी से काम चला लेंगे, यहाँ से चल जाएगा काम। तो हमने ये एक टेबल बना लिया, जीवन काल घंटों में दे दिया, बारंबारता एफ आई का मान दे दिया। अब हमें यहाँ पे देखना होता है कि सबसे अधिकतम मान किसका है, सबसे बारंबारता सबसे अधिक किसकी है, तो यहाँ पे इकसठ है, तो ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, ये जो रिजल्ट होगा ना ये हो जाएगा हमारे पास में एफ वन, इससे पहले वाला क्या हो जाएगा एफ ज़ीरो, और इससे नेक्स्ट क्या हो जाएगा एफ टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा एफ टू हो जाएगा। तो एफ वन का मान कितना है इकसठ है, एफ टू का मान कितना है अड़तीस है, और एफ जीरो का मान कितना है बावन है। जबकि एच का मान कितना चल रहा है यहाँ से लिखोगे, यहाँ एच बराबर जीरो से बीस है तो बीस चल रहा है, ठीक है। एफ वन का मान कितना है इकसठ है, एफ जीरो का मान कितना है बावन है, और एफ टू का मान कितना है अड़तीस है। तथा एल का मान देखो, जो एफ वन होता है उसके सामने जो वर्ग अंतराल होता है उसकी निम्न सीमा ही क्या कहलाती है हमें एल का मान। तो साठ से अस्सी है तो एल का मान निम्न सीमा हो जाएगी साठ ही हो जाएगा। अब फॉर्मूला जानते हैं, बहुलक जेड बराबर होता है L plus bracket F one minus में एफ ज़ीरो अपॉन में टू एफ वन माइनस में एफ ज़ीरो माइनस में एफ टू, और गुणा में क्या चल रहा है, गुणा में चल रहा है एच। अब ये फॉर्मूले लिखने का यहाँ ये दिया गया है, ये मैटर लिखने के भी आपको नंबर मिलते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। जितना करें काम सुंदर सुंदर करें। आप टीचर को ऐसे करते हैं ना, कई बार बच्चों की खासियत क्या होती है, प्लस माइनस में टीचर को ये करते हैं कि अब टीचर के समझ में भी नहीं आने देंगे कि प्लस किया है या माइनस किया है, तो वहां पे आपके नंबर कटते हैं, ये लॉस आपको होता है। तो क्लियर लिखें, सुंदर लिखें, जितना भी लिखें क्लियर लिखें, बस उसमें नंबर आपको जरूर मिलेंगे। प्रत्येक स्टेप के नंबर होते हैं मैथ में, ये नहीं कि आंसर अगर सही है तो ही नंबर मिलेंगे, अगर आंसर गलत है तो उसका आधा नंबर काट लिया जाता है, ऊपर पूरा क्वेश्चन सही है तो उसके नंबर मिल जाते हैं आपको। तो z is equal to क्या हो जाएगा एल, एल का मान कितना है साठ है, प्लस एफ वन का मान कितना है इकसठ, माइनस में एफ जीरो का मान कितना है बावन, और नीचे है टू एफ वन, इकसठ दूनी कितना हो जाता है एक सौ बाईस हो जाता है। तो ये हो जाएगा एक सौ बाईस, डायरेक्ट गुणा कर दो माइनस में एफ जीरो का मान है बावन माइनस में एफ टू का मान है अड़तीस, और गुणा में क्या चल रहा है, गुणा में एच चल रहा है यानी बीस चल रहा है। तो जेड बराबर क्या हो जाएगा साठ प्लस इकसठ माइनस में बावन, इकसठ में से बावन घटा दो तो आपके पास में आठ एक नौ बचेगा, नौ गुणा बीस है इधर वाला एच का मान।
एक सौ बाईस माइनस में बावन माइनस में अड़तीस करोगे तो यह आपके पास में रिजल्ट आएगा बत्तीस। कितना आएगा? बत्तीस आएगा। ये चार के पहाड़े से कट जाएगा, चार आठ बत्तीस, चार पंजे बीस, ठीक है। ये आ जाएगा साठ प्लस नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस भाग में आठ है, भाग कर दो तो ये आ जाएगा साठ प्लस आठ पंजे चालीस, बच गया पाँच पचास, आठ छिके अड़तालीस बच गया दो, आठ दूनी सोलह बच गया चार, आठ पंजे चालीस। तो ये कितना आ जाएगा जेड का मान, साठ और पाँच कितने हो जाएंगे पैंसठ दशमलव छः दो पाँच। ये क्या आएगा, बहुलक आ जाएगा आपके पास में। अतः उपकरणों का बहुलक जीवन काल कितना आएगा, पैंसठ दशमलव छः दो पाँच। और किस में दे रखा था आपको, घंटों में दे रखा है तो घंटे कर देना, घंटे। ये आपका क्या आ जाएगा, प्यारा सा आंसर आ जाएगा। Is that clear. इसके बाद में इसके अथवा में भी क्वेश्चन दे रखा है, उसमें से आपको एक करना होता है एग्जाम में। अथवा में जो भी क्वेश्चन होता है उन दोनों में से एक करना होता है, जो भी इजी लगे। निम्नलिखित बंटन एक मोहल्ले के बच्चों के दैनिक जेब खर्च दर्शाता है। माध्य जेब खर्च आपको माध्य का मान दे दिया, एक्स बार का मान दे दिया अट्ठारह रुपये है। लुप्त बारंबारता ज्ञात कर रही है, यानी हमें एफ का मान ज्ञात करना है। ग्यारह से तेरह, तेरह से पंद्रह, एकदम वर्ग अंतराल एकदम सही चल रहा है, कोई किंतु परंतु नहीं है। इधर बच्चों की संख्या देख रही है, ये आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है, एफ आई का मान दे रखा है। चलिएगा इसकी टेबल बनाते हैं, इसके बाद में करते हैं। अब इसमें कोई मेथड हमें यूज करने को नहीं कहा भाई साहब ने, जो भी आपको मेथड अच्छा लगे उस मेथड की सहायता से आप इनको क्लियर कट कर पाते हैं, ठीक है। तो मैं इसको करूंगा पग विचलन विधि से। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक्स आई वर्ग अंतराल ये निकालना, वर्ग चिन्ह निकालना पड़ेगा। तो ग्यारह से तेरह को जोड़ के दो का भाग देना होता है, ग्यारह प्लस तेरह हमारे पास में हो जाएगा चौबीस, चौबीस बटे दो यानी बारह हो जाएगा। तो ये रिजल्ट कितना आएगा, ये बारह आ जाएगा, ठीक है। ये आपके पास में तेरह और पंद्रह के बीच में है चौदह, बीच का मान लिखना होता है पंद्रह से ये सत्रह में हो जाएगा सोलह, सत्रह से उन्नीस में हो जाएगा अट्ठारह, और उन्नीस से इक्कीस में हो जाएगा बीस, इक्कीस से तेईस में हो जाएगा बाईस, और तेईस से पच्चीस में हो जाएगा चौबीस। ये रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है। यू आई क्या होता है, एक्स आई माइनस में ए। अब आपको यहाँ पे ए लेना पड़ेगा, ए बीचों बीच का मान होता है, मैंने यहाँ से ए का मान ये ले लिया। लिखोगे यहाँ पे कल्पित मान होता है ए बराबर आपने ले लिया अट्ठारह। अब आप क्या करोगे भी, एक्स आई क्या है बारह, बारह माइनस में अट्ठारह, पहले तो इसके सामने हमेशा ही जीरो होता है, ये तो जीरो कर ही देना आप, आंख मीच के कर देना, ठीक है। अब इसके बाद में क्या करना होता है, ऊपर तो माइनस का रहता है, नीचे प्लस का रहता है। बारह माइनस में अठारह और एच का मान भी देख लो यहाँ से, एच का मान कितना है, एच का मान हमारे पास में दो है ना, दो है एच का मान। एच का मान कितना चल रहा है, एच का मान हमारे पास में दो चल रहा है, ठीक है। इसके बाद में ये कितना हो जाएगा, बारह माइनस में अठारह, माइनस के छः आ जाएंगे, माइनस के छः में दो का भाग देंगे तो माइनस का तीन आ जाएगा, तो ये रिजल्ट आएगा माइनस के तीन, ये रिजल्ट आएगा माइनस के दो, ये रिजल्ट आएगा माइनस का एक, ये आएगा प्लस का एक, दो और ये आएगा तीन। अब हमें करना है एफ आई यू आई, ये फॉर्मूला you आई का पता होना चाहिए कि एक्स आई में से ए घटा के एच का भाग देना होता है। जैसे कैलकुलेशन कर लो, बाई बारह माइनस में अठारह भाग में दो, बच गया माइनस के छः भाग में दो, रिजल्ट आ गया माइनस के तीन। कितना आ गया अभी, माइनस के तीन आ गया। अब एफ आई यू आई करना है। एफ आई बच्चों की संख्या, ये फ्रीक्वेंसी है, मैं साइड में ऊपर लिख देता हूँ, ये बच्चों की संख्या, ये फ्रीक्वेंसी है। सात तिया इक्कीस माइनस का इक्कीस, छः दूनी बारह माइनस के बारह, नौ एकम नौ माइनस का नौ, तेरह गुणा जीरो जीरो, एफ गुणा वन एफ, पाँच गुणा दो, पाँच दूनी दस, चार तिया बारह। अब देख लो, माइनस माइनस को जोड़ लो, प्लस प्लस को जोड़ लो, तो माइनस का जोड़ा इक्कीस, एक और दो तीन, तीन और नौ कितने हो जाएंगे, बारह हो जाएंगे, दो और एक तीन, तीन एक चार, यानी माइनस के तो आगे बयालीस, प्लस के एक बार एफ को छोड़ना पड़ेगा, प्लस के दस और बारह जोड़ लो, कितने हो जाएंगे, बाईस हो जाएंगे, प्लस के हो गए बाईस, भाई साहब कितने हो गए, जीरो दो बीस बच गया, कितना बच गया, बीस बच गया। तो अपन इसको क्या लिख पाएंगे, सिग्मा एफ आई यू आई, इसको अपन लिखेंगे एफ तो प्लस का है और माइनस के कितने हैं, बीस है, माइनस के कितने हैं, बीस है। और ये सिग्मा एफ आई कर दो, सिग्मा एफ आई का रिजल्ट कितना आ जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, इसको सभी को जोड़ोगे ना, सात छः नौ तेरह पाँच चार को, तो ये आ जाएगा आपके पास में चौवालीस। कितना आ जाएगा, चौवालीस प्लस में एफ आ जाएगा, चौवालीस प्लस में ये एफ रिजल्ट आ जाएगा। अब ये जो हमने रफ कार्य किया है इसको थोड़ा इरेज करके यहाँ पे अपन फॉर्मूला लगाते हैं पग विचलन विधि से समांतर माध्य ज्ञात करने का, बट हमें समांतर माध्य दिया है, यहाँ पे लिख देते हैं, बट परंतु दिया क्या है, दिया है x bar is equal to, क्या दे रखा है हमें, x bar is equal to दे रखा है अट्ठारह। अब लिखेंगे समांतर माध्य ज्ञात करने का formula, x bar is equal to पग विचलन विधि से क्या होता है, a plus sigma F I, क्या होता है रे, सिग्मा एफ आई होता है। अरे चल जा, जो रहा है यहां से F I U I भाग में क्या आएगा, सिग्मा एफ आई आएगा, सिग्मा एफ आई आएगा और गुणा में क्या आ जाएगा, एच आ जाएगा। सारा मान रख दो, ये अठारह है, ए का मान कितना लिया था हमने, अठारह ही लिया था, plus sigma F I U I का मान कितना है, एफ माइनस में बीस, नीचे आएगा चौवालीस प्लस एफ गुणा में है दो, ठीक है, अठारह इधर जाके माइनस का बन जाएगा, तो ये रिजल्ट क्या देगा, अठारह माइनस में अठारह is equal to F minus में बीस भाग में चौवालीस प्लस एफ गुणा में है दो, अठारह माइनस में अठारह जीरो आ गया, जीरो के साथ में चौवालीस प्लस एफ ये भाग में था गुणा में चला गया, और ये दो गुणा एफ माइनस में बीस बच गया। जीरो के साथ में किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई जीरो ही होता है, तो जीरो बराबर क्या आ जाएगा, दो गुणा एफ माइनस में बीस, दो ये गुणा में है भाग में चला जाएगा तो जीरो बन जाएगा, तो एफ माइनस में बीस इज इक्वल टू जीरो बटा दो, तो ये तो जीरो ही रिजल्ट देगा। तो ये क्या हो जाएगा, एफ माइनस में बीस इज इक्वल टू जीरो, तो यहाँ से एफ का रिजल्ट क्या आ जाएगा, माइनस का बीस इधर जाके प्लस का बीस बन जाएगा, तो एफ का मान कितना आ जाएगा, प्लस का बीस आ जाएगा। ये हमारे पास में एफ का मान आ जाएगा, यही हमें निकालना था। प्यारा सा आंसर आ गया, लुप्त बारंबारता एफ का मान बीस होगा, एफ की जगह आप बीस रख दोगे फिर इसका माध्य निकालोगे तो अट्ठारह ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है इक्कीस नंबर क्वेश्चन आ जाता है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए। आपको क्या दिया, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। दो क्रमागत लगातार, क्रमागत का मतलब होता है लगातार, धनात्मक का मतलब प्लस वाला लेना है, माइनस वाला नहीं लेना, और जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। बहुत इजी प्रश्न बन गया। चार नंबर का क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं तो बस सोने पे सुहागा ही है। देखो इक्कीस नंबर, माना पहला, पहला धनात्मक, पहला धनात्मक पूर्णांक क्या प्राप्त होगा। माना पहला धनात्मक पूर्णांक x है तो दूसरा धनात्मक पूर्णांक इज इक्वल टू, दूसरा धनात्मक पूर्णांक क्या हो जाएगा, लगातार की बात कर रहा है तो x प्लस में वन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, x प्लस में वन हो जाएगा। अब प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार उसने क्या बोला है कि उनके वर्गों का योग, पहले तो इसका वर्ग करेंगे, पहले का वर्ग और दूसरे का वर्ग, पहले का वर्ग और दूसरे का वर्ग, दोनों के वर्गों का योग कितना हो जाएगा, तीन सौ पैंसठ होगा। तो ये बन जाएगा x का square plus a plus b का होल स्क्वायर क्या होता है, a का स्क्वायर प्लस b का square plus two a b, two a b is equal to कितना आएगा, तीन सौ पैंसठ आएगा। तो x x का स्क्वायर प्लस में x का स्क्वायर, दो एक्स का स्क्वायर प्लस में दो एक्स प्लस में एक, ये इधर आके माइनस का तीन सौ पैंसठ इज इक्वल टू जीरो। तो ये बन गया आपके पास में दो एक्स की स्क्वायर प्लस में दो एक्स माइनस में तीन सौ चौंसठ बराबर जीरो, दो कॉमन आ गया, एक्स की स्क्वायर प्लस एक्स माइनस में ये बन गया एक सौ बयासी इज इक्वल टू जीरो। ये दो गुणा में है, इधर भेज दो भाग में चला जाएगा जीरो के, तो ये तो जीरो ही बन जाएगा। तो ये बन जाएगा आपके पास में लास्ट इक्वेशन बनेगी एक्स की स्क्वायर माइन प्लस में एक्स माइनस के एक सौ बयासी। अब इसके फैक्टर करने, ये द्विघात इक्वेशन बन गया। तो अपन क्या करेंगे, ऐसी दो संख्याएं लेके आएंगे जिनका गुणा तो आ जाए माइनस के एक सौ बयासी और जोड़ने और घटाने पे आ जाए प्लस का एक्स। तो ऐसी संख्याएं आपके पास में है, एक्स की स्क्वायर प्लस का आपने चौदह एक्स ले लिया, माइनस का आपने तेरह एक्स ले लिया, प्लस के चौदह है माइनस के तेरह है, जोड़ेंगे तो इसको इसका रिजल्ट बचेगा प्लस का एक्स, गुणा करेंगे तो चौदह गुणा तेरह हमारे पास में बयासी हो जाएगा, एक सौ बयासी, और प्लस माइनस है तो माइनस आ जाएगा, माइनस का एक सौ बयासी इज इक्वल टू जीरो। अब फर्स्ट दो से कॉमन लेना है और सेकंड दो से कॉमन लेना है, तो ये रिजल्ट क्या बचेगा, एक्स कॉमन आ गया तो एक्स प्लस में चौदह बचेगा, इधर माइनस का तेरह कॉमन ले लिया तो ये कितना बचेगा, एक्स प्लस में चौदह बचेगा इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से x प्लस में चौदह और ये है x माइनस में तेरह इज इक्वल टू जीरो। तो एक बार तो x प्लस में चौदह रखेंगे बराबर जीरो करेंगे, तो x प्लस में चौदह बराबर जीरो कर दिया तो यहाँ से रिजल्ट क्या आएगा, x is equal to plus के चौदह इधर जाके माइनस के चौदह बन जाएगा। और एक बार करेंगे x माइनस में तेरह इज इक्वल टू जीरो, तो माइनस के तेरह इधर जाके प्लस के तेरह बन जाएंगे, तो x इज इक्वल टू आ जाएगा तेरह। तो इसने धनात्मक पूर्णांक बोला है तो ये तो ऋणात्मक आ गया, तो ये तो संभव नहीं है, तो लिखेंगे अतः x बराबर माइनस के चौदह संभव नहीं है, तो ये हो जाएगा। अब पहला धनात्मक पूर्णांक क्या हो जाएगा तेरह, तो दूसरा धनात्मक पूर्णांक था x प्लस में एक, तेरह प्लस में एक यानी चौदह हो जाएगा। ये तेरह और चौदह ये आपके पास में राइट आंसर बन जाएगा। तो पहला धनात्मक पूर्णांक तेरह और दूसरा धनात्मक पूर्णांक कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। Is that clear? Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिनकी लंबाई चौड़ाई की दुगनी हो, लंबाई है वो चौड़ाई की दुगनी हो और उसका क्षेत्रफल 800 मीटर 800 मीटर स्क्वायर हो या वर्ग मीटर हो, यदि हाँ तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। ये चार चार नंबर के क्वेश्चन है। अब की बार मैंने बोला था ना कि चौथे चैप्टर से चार नंबर का क्वेश्चन आएगा, तीसरे चैप्टर से नहीं आएगा ग्राफ वाले से। ये इसके अथवा वाला करते हैं। जैसे हमने एक बाग बना दिया, एक डायग्राम, कच्चा डायग्राम बनाया हमने, ठीक है, अपने हिसाब से बना लेना। तो मान लिया, माना बाग की, बाग की चौड़ाई, चौड़ाई मान लिया आपने x मीटर, क्या मान लिया ये x मीटर मान लिया आपने, x मीटर मान लिया, बाग की चौड़ाई x मीटर मान ली। अब इसके बाद में आप क्या मानेंगे, इसकी लंबाई भी हो जाएगी, भी चौड़ाई है वो आधी है लंबाई से, या लंबाई है वो दुगनी है चौड़ाई से, और क्या हो जाएगी बाग की लंबाई क्या हो जाएगी, इससे दुगनी है तो टू एक्स मीटर हो जाएगी, टू एक्स मीटर हो जाएगी। अब बाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, अब आयताकार, आयताकार बाग का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा में चौड़ाई। आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई, तो लंबाई यहाँ पे x है गुणा में चौड़ाई यहाँ पे टू एक्स है, तो ये क्या बन जाएगा दो एक्स की स्क्वायर बन जाएगा, दो एक्स की स्क्वायर बन जाएगा। Is that clear? और ये भी किस में आएगा, मीटर स्क्वायर में आएगा। अब इसने ये पूछा है कि इसका क्षेत्रफल 800 है, इसका क्षेत्रफल 800 है, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या बन जाएगा, देखो हमने तो इसका क्षेत्रफल निकाला है टू एक्स की स्क्वायर, बट क्वेश्चन वाले ने दे रखा है 800, बराबर कर देंगे तो ये हमारे पास में क्या बन जाएगा, दो का भाग लग जाएगा, तो एक्स की स्क्वायर इज इक्वल टू 800 भाग में दो, तो ये क्या बनेगा एक्स की स्क्वायर इज इक्वल टू 400। इसको इधर ले आते हैं, एक बार चेक करते हैं, तो एक्स की स्क्वायर माइनस में 400 इज इक्वल टू जीरो, ये हमारे पास में एक द्विघात समीकरण बन गया। अब यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ क्या प्राप्त हो रहा है, ए का मान एक है, बी का मान जीरो है और सी का मान माइनस के चार सौ है। अब डिस्क्रिमिनेंट डी का मान चेक करते हैं, बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी। आपको पता है कि ये आम की बगिया बन जाएगी, लेकिन फिर भी ये बोल रहा है कि अगर संभव है तो बनाइए। तो संभव देख लेते हैं एक बार। बी का मान कितना है, जीरो का वर्ग है, माइनस में फोर इंटू ए का मान एक है इंटू सी का मान माइनस के चार सौ है, तो जीरो का वर्ग तो जीरो रहेगा, माइनस एक माइनस का चार सौ है तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएंगे, चार सौ का गुणा चार के साथ में करेंगे तो सोलह सौ आ जाएगा और ये रिजल्ट आएगा जीरो में सोलह सौ जोड़ेंगे तो सोलह सौ हो जाएगा, इज ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। तो आम की बगिया बनाना संभव है, इज ग्रेटर देन आ गया तो लिखेंगे यहाँ, यहाँ आम की, आम की बगिया, बगिया बनाना, बनाना संभव है। अब आम की बगिया बनाना संभव है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई हमें ज्ञात करनी पड़ेगी। तो एक्स की स्क्वायर माइनस के 400 इधर जाके प्लस के 400 बन जाएंगे, वापस वहीं से शुरू कर देते हैं, इसका स्क्वायर हटा देते हैं, इसका स्क्वायर अपन हटा देते हैं, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, x is equal to इस पे रूट लग जाएगा और 400 का वर्गमूल क्या होता है, प्लस माइनस में 20 होता है, माइनस लंबाई होती नहीं है तो लिखेंगे अतः बाग की चौड़ाई, अतः बाग की चौड़ाई कितनी हो जाएगी, प्लस के 20 मीटर होगी, प्लस के 20 मीटर। तब बाग की लंबाई दुगनी है तो दो गुणा में 20 कितनी हो जाएगी, 40 मीटर होगी। कितनी हो जाएगी भैया, 40 मीटर हो जाएगी। Is that clear? बस यही आपको बताना था, लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी थी अगर संभव है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का। बस क्लास को लाइक करें, शेयर करें, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे टाइम टू टाइम, और आप कंटिन्यू जारी रखें अपनी पढ़ाई, और डेली क्लास आती है तो आप डेली क्लास लिया करें ताकि कंटिन्यूटी बहुत एक ताकतवर चीज़ है जो थोड़ा थोड़ा करके भी बहुत कुछ प्राप्त किया जा सकता है। सिद्ध कीजिए कि साइन ए माइनस में टू साइन की क्यूब ए अपॉन में नीचे आएगा टू कॉस की क्यूब ए माइनस में cos A is equal to tan A. ये हमें आठवें चैप्टर का क्वेश्चन है और वैसे लास्ट एक्सरसाइज का है आठवें, और मैंने ये बोला था इसका एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है। तो सिद्ध करना आता है, और जो पुरानी बुक है लगभग विद्यार्थियों के पास में, उसमें तो आपको ये मिलेगा लगभग चार नंबर क्वेश्चन मिलेगा शायद, अन्यथा ये तीन नंबर क्वेश्चन है नई बुक में, और उसके दस पार्ट हैं, दसों के दसों अच्छे से रट लेना, और एक दो एग्जाम्पल भी है, खतरनाक तरीके से पढ़ लेना इनको, ठीक है। बड़े इजी तरीके से करवाए गए हैं। और वैसे ये लगभग मुझे लगता है कि नौ Model Paper है ना संजीव के, उसमें सारे दो दो करके देगा ना तो ये भाई साहब सारे क्वेश्चन घुमा देगा, सारे क्वेश्चन घुमा देगा, जो अलग तरीके से बनेंगे वो भी घुमा देगा इसमें, तो आपको शायद डेस्क वर्क निकालोगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब देखिएगा इसका सोल्यूशन अपन करते हैं, जो हमें एल एच एस साइड दे रखी है सबसे पहले वो लेके चलते हैं। तो ये हमने एल एच एस साइड ले ली है। अब एल एच एस साइड में क्या करते हैं, ऊपर एस और हर में, एस में तो साइन कॉमन आ रहा है और हर में हमें कोस कॉमन आ रहा है। हमें लेके क्या आना है, हमें आर एच एस में टेन बनाना है, इसका रिजल्ट हमें टेन बनाना है। तो ऊपर की तरफ आपने साइन ए कॉमन ले लिया एस में, तो यहाँ पे साइन ए कॉमन लेने के बाद में यहाँ पे एक बच गया, माइनस में यहाँ पे दो है, साइन कॉमन ले लिया तो साइन की क्यूब था तो ये साइन की स्क्वायर बच गया, साइन स्क्वायर ए। अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में नीचे वाले से कॉस कॉमन आ गया तो कॉस ए, और यहाँ से कॉस की क्यूब था तो दो तो लगा रहेगा, कॉस की क्यूब था तो एक कॉस तो बाहर चला गया तो कॉस की स्क्वायर बचेगा अब की बार, कॉस स्क्वायर ए, और ये कॉस कंप्लीट बाहर चला गया तो माइनस का एक बच गया, ठीक है। अब अपन जानते हैं कौन सी सर्वसमिका से, प्रथम सर्वसमिका क्या कहती है हमें कि साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए बराबर एक होता है। जहां जहां पे एक है वहां पे ये मान रख देते हैं, तो देखते हैं क्या रिजल्ट प्राप्त होता है। ये बन गया हमारे पास में साइन ए, एक की जगह रखेंगे तो ये बन जाएगा साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए और माइनस का क्या है टू साइन स्क्वायर ए, नीचे की तरफ है कॉस ए तो बाहर है, कॉस ए बाहर है, ये है टू कॉस स्क्वायर ए, अब बाहर माइनस है, माइनस, ठीक है, एक का मान साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए होता है, बट बाहर माइनस है तो दोनों को ही माइनस बना देगा प्यारे विद्यार्थियों, तो माइनस से डायरेक्ट गुणा कर देना साइन स्क्वायर ए, और ये भी प्लस का है ना कॉस, और बाहर माइनस है तो माइनस का कॉस स्क्वायर ए आएगा, कॉस स्क्वायर ए आएगा। अब देखो जो बचता है उसको लिख देते हैं, बाकी को हटा देते हैं, साइड में करते हैं। यहाँ पे रिजल्ट है हमारे पास में साइन ए, एस की बात कर रहा हूं फिलहाल। तो देखो यहाँ पे पहले मैं लिख देता हूँ cos square A, cos square A, but यहाँ पे साइन स्क्वायर ए अंश में देखो साइन स्क्वायर ए प्लस का है, इधर ये माइनस के टू साइन स्क्वायर ए है, तो माइनस के तो दो है, प्लस का एक है तो माइनस का एक बचेगा, और वो किसका आएगा, साइन स्क्वायर ए आएगा। नीचे है कॉस ए, बट नीचे की तरफ देखेंगे तो प्लस के दो कॉस स्क्वायर ए है और यहाँ पे माइनस का कॉस स्क्वायर ए है तो प्लस का कॉस स्क्वायर ए बचेगा, कॉस स्क्वायर ए, और ये माइनस के क्या है टू साइन सीधा ही है तो माइनस के साइन स्क्वायर ए आएगा, साइन स्क्वायर ए आएगा। तो cos square A minus sine square A, cos square A minus में साइन स्क्वायर ए, दोनों रिजल्ट कट गया, तो कॉस बटा साइन बटा कॉस, रिजल्ट क्या बचा हमारे पास में, साइन बटा कॉस बचा। साइन बटा कॉस क्या होता है, टेन होता है, टेन ए होता है। ये आपके पास में आर एच एस आ गया। एल एच एस लेके चले थे, साइन बटा कॉस क्या होता है, टेन होता है, और ये एच पी हो गया, हेंस प्रूव हो गया, यही हमें प्रूव करना था। एल एच एस साइड लेके चले थे और आर एच एस हमारे पास में आ गया। Is that clear? इसके अथवा में भी एक क्वेश्चन दे रखा है इसने भाई साहब ने, कौन सा दे रखा है, ये दे रखा है कॉस ए अपॉन में वन प्लस साइन ए, और ये दे रखा है इधर one plus sine A upon में कॉस ए, ये एल एच एस का मान दे रखा है, और हमें लेके क्या आना है, टू सेक ए लेके आना है, टू सेक ए लेके आना है। तो देखिएगा किस प्रकार से सॉल्यूशन रहेगा। अब देखिएगा हमने ये एल एच एस साइड ले ली है। अब ये पूरा क्वेश्चन जो एल एच एस साइड में है वो साइन कोस में है। अब इसको साइन कोस में चेंज करने की हमें कोई भी आवश्यकता नहीं है प्यारे विद्यार्थियों। डायरेक्ट क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। इसका जो एलसीएम आएगा वो आएगा वन प्लस में साइन ए और ये आ जाएगा cos A. One plus sine A से इसका भाग देंगे तो वन प्लस साइन ए कट जाएगा, कॉस का गुणा कॉस के साथ में जाएगा तो ये बन जाएगा कॉस के रे, बीच में प्लस का साइन, कॉस से कॉस कटेगा और वन प्लस साइन ए के साथ में वन प्लस साइन ए का गुणा ये बन जाएगा इसका होल स्क्वायर। अब इसको थोड़ा और ओपन कर देते हैं। ये हमारे पास में है cos square A, cos square A, A plus B का होल स्क्वायर ओपन कर दो, A square plus B square यानी साइन स्क्वायर ए प्लस में two A B, two A, A का मान तो एक ही है, बी का मान साइन ए है, तो यहाँ पे लगा दिया आपने sine A. Is that clear? और ये है वन प्लस में साइन ए और ये है कॉस ए, तो ये रिजल्ट क्या आएगा, cos square A, cos square A मैं पहले लिख देता हूं साइन को, तो साइन स्क्वायर ए, ये इतना काम कर दिया आपने, ठीक है। इसको ब्रैकेट में लगा दो क्योंकि ये प्रथम सर्वसमिका है, इससे एक बनेगा, प्लस का एक है, प्लस का टू साइन ए है, नीचे का मान है वो सेम का सेम बना दो, वन प्लस में साइन ए और साइड में चल रहा है कॉस ए, अब प्रथम सर्वसमिका से साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए या करें या कॉस स्क्वायर ए प्लस में साइन स्क्वायर ए करें, रिजल्ट एक होता है। तो एक प्लस का एक दे रखा है, प्लस में क्या दे रखा है आपको टू साइन ए, नीचे दे रखा है वन प्लस में साइन ए और इसके गुणा में क्या है कॉस ए दे रखा है, ठीक है। एक और एक कितना हो गया, दो हो गया, प्लस में दो साइन ए आपको दे रखा है, डिवाइड में क्या दे रखा है वन प्लस में साइन ए दे रखा है, और इधर क्या चल रहा है भैया, कॉस ए चल रहा है। ऊपर देखो अंश की तरफ देखेंगे तो दोनों में दो कॉमन दिखाई, दो बाहर निकाल लिया तो एक प्लस में साइन ए बचेगा, एक प्लस में साइन ए बचेगा, और नीचे है वन प्लस में साइन ए, और गुणा में क्या चल रहा है कॉस ए चल रहा है। तो वन प्लस साइन ए से वन प्लस साइन ए कट गया, रिजल्ट क्या बना दो बटा कॉस ए। बट अपन जानते क्या हैं कि सेक ए बराबर होता है एक बटा कॉस ए होता है, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो एक बटा कॉस ए सेक ए हो जाता है, तो दो गुणा में सेक ए, दो गुणा में सेक ए, यही रिजल्ट हमें लेके आना था। ये किसके बराबर आ गया, R H S H P हो गया, हैंस प्रूव हो गया, इतनी सीधम हो गया। इस प्रकार से ये हमारा पहला मॉडल पेपर कंप्लीट हो गया है जो कि बोर्ड ने डाला था। बोर्ड ने दिया था कि इस लेवल का, इस प्रकार का आप, आपका जो मेन पेपर होगा आरबीएसई बोर्ड का, वो इस लेवल का आएगा, इस प्रकार से आएगा। आप समझ गए होंगे, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें, ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। कितना समझ में आ रहा है, कितना नहीं आ रहा वो भी मुझे बताएं। स्पीड स्लो है या हाई है, कुछ भी जो भी आपको डाउट लगता है मेरे को ज़रूर बताएं, ताकि अपन आगे भी अच्छे से बढ़ सकें। तो चलेगा आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।